PCS current news programme में आपका स्वागत है। PCS Current News में चर्चा का विषय है, टीका लगवाने के लिए नहीं किया जा सकता मजबूर, Supreme Court. हाल ही में Supreme Court ने फैसला सुनाया कि किसी भी व्यक्ति को टीकाकरण के लिए मजबूर नहीं किया जा सकता है। कोर्ट ने किसी व्यक्ति के शारीरिक अखंडता के अधिकार को बरकरार रखते हुए यह फैसला सुनाया है। साथ ही Supreme Court ने यह भी माना कि केंद्र की वर्तमान टीकाकरण नीति मनमानी पूर्ण नहीं है। आपको बता दें कि संविधान के अनुच्छेद 21 के तहत नागरिकों को शारीरिक अखंडता का अधिकार दिया गया है। जान लेते हैं भारतीय संविधान के अनुच्छेद 21 के बारे में। इसे लोकप्रिय रूप से जीवन का अधिकार कहा जाता है। यह संविधान के भाग तीन के तहत नागरिकों को मिले छह मूल अधिकारों में से एक है। यह अनुच्छेद कहता है कि किसी भी व्यक्ति को विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अतिरिक्त उसके जीवन और वैयक्तिक स्वतंत्रता के अधिकार से वंचित नहीं किया जा सकता है। इस अनुच्छेद के तहत निजता का अधिकार, स्वास्थ्य का अधिकार, शिक्षा का अधिकार, प्रतिष्ठा का अधिकार, समय पर इलाज का अधिकार, सुनवाई का अधिकार आदि अधिकार दिए गए हैं। जान लेते हैं मूल अधिकारों के बारे में। समता का अधिकार अनुच्छेद 14 से 18, स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद 19 से 22, शोषण के विरुद्ध अधिकार अनुच्छेद 23 से 24, धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद 25 से 28, संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार अनुच्छेद 29 से 30 और संवैधानिक उपचारों का अधिकार अनुच्छेद 32।